अगर आप अपने बेडरूम या फिर हॉल के लिए एक बेस्ट 43 इंच की टीवी खरीदना चाहते हैं और आप कंफ्यूज है top three reliable brand LG, Sony और सैमसंग की 43 इंच टीवी के बीच में, तो आज का ये जो वीडियो है वो आपकी सारी कंफ्यूजन दूर करेगा। क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको इन तीनों ही ब्रांड की 43 इंच टीवी के बीच में डिटेल कंपैरिजन करके बताऊंगा, जिसमें हम इन तीनों ही टीवी के एक एक फीचर्स एंड टेक्नोलॉजी को आपस में कंपेयर करेंगे, जिससे कि आपको काफ़ी हद तक आइडिया मिलेगा कि आखिर आपको इन तीनों ही टीवी में से किसे खरीदना चाहिए। टीवी की साइज इंच में आती है, जैसे कि 32 इंच, 43 इंच, 50 इंच, 55 इंच और 65 इंच। ऐसे में आपको अपने लिए कितने इंच की टीवी खरीदना चाहिए तो ये टोटली डिपेंड करता है कि जहां पर भी आप टीवी को इंस्टॉल कराएंगे वहां से टीवी देखने का डिस्टेंस कितना है। दोस्तों वीडियो की स्क्रीन पर मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है जहां पर सिटिंग डिस्टेंस के हिसाब से टीवी की एक्चुअल साइज भी दी है, तो आप इस वीडियो को पॉज करें और अपने लिए एक सही साइज की टीवी को चूज करें। टीवीज में ऑपरेटिंग सिस्टम काफी इंपॉर्टेंट होता है और ये आपको दो टाइप के मिल जाता है। पहला है स्मार्ट टीवी, जिसमें आपको LG और सैमसंग के टीवी के ऑप्शन मिलेंगे। इन टीवीज के अपने खुद के ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, जैसे कि सैमसंग में टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम यूज होता है, जबकि LG में web OS operating system use होता है। इन दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम का जो प्ले स्टोर होता है उसमें लिमिटेड ऐप्स अवेलेबल होती हैं, यानी कि आपको कम एप्लीकेशन वहां पर मिलती हैं और उन्हें ही आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि जितनी भी रेगुलर ओटीटी ऐप्स होती हैं, जैसे कि Amazon Prime, Netflix, Jio cinema या फिर डिज्नी हॉटस्टार, इन सभी का एक्सेस आपको वहां पर मिल जाता है। अगर आप सेटअप बॉक्स के साथ टीवी देखना पसंद करते हैं या फिर रेगुलर ओटीटी ऐप्स के कंटेंट एंजॉय करते हैं और आपका यूसेज ज़्यादा नहीं रहता है, तो ऐसे में दोस्तों आप इन टीवीज़ को अपने लिए कंसिडर कर सकते हैं। ये बेस्ट ऑप्शन होती है। वहीं दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम आता है एंड्रॉयड टीवी और गूगल टीवी। ये दोनों ही गूगल के ऑपरेटिंग सिस्टम है। एंड्रॉयड टीवी एक ओल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम था, उसमें जो भी खामियां थी उसे दूर करने के लिए ही गूगल ने गूगल टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम को मार्केट में इंट्रोड्यूस किया। दोस्तों Google TV operating system Chrome OS पर रन होता है और compare to Android TV operating system के मुकाबले यूज करने में ये काफी ज्यादा स्मूथ और इजी है। इन दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको गूगल प्ले स्टोर मिलता है, जिसमें कंपेयर टू टाइजन और वेब ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम के मुकाबले आपको ज्यादा एप्लीकेशंस मिलती है जिन्हें आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। साथ ही आपको रेगुलर ओटीटी ऐप्स सारी मिल जाती है। अगर आप मल्टीटास्किंग के हिसाब से अपने लिए टीवी खरीदना चाहते हैं, चाहे आप सेटअप बॉक्स के साथ टीवी देखें, रेगुलर ओटीटी ऐप्स के कंटेंट को एंजॉय करें या फिर गेमिंग के हिसाब से आपको टीवी चाहिए, तो इस कंडीशन में दोस्तों एंड्रॉयड टीवी और गूगल टीवी आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन बन जाती है। लेकिन एंड्रॉयड टीवी और गूगल टीवी में से भी दोस्तों आपको गूगल टीवी कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि ये एक लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब हम LG, Samsung और सोनी की 43 इंच टीवी के बीच में डिटेल कंपेरिजन को शुरू करता है, जिसमें सबसे पहले दोस्तों हम इसके रेजोल्यूशन की बात करेंगे। दोस्तों इन तीनों ही टीवी में आपको एलईडी पैनल मिलता है, जिसमें आपको 4K ultra HD यहाँ पर रेजोल्यूशन मिल जाएगा, यानी कि वीडियो क्वालिटी आपको इन तीनों ही टीवी में काफ़ी बढ़िया मिलेगी। और अच्छी बात यह है कि अगर आप इन तीनों ही टीवीज़ को 178 डिग्री वाइड व्यू एंगल से भी अगर वॉच करते हैं तो आपको एक अच्छी वीडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस होता है। इन तीनों ही टीवी में जो रिमोट कंट्रोल आपको मिलेगा उसमें आपको वॉइस कमांड का फीचर भी मिल जाता है, यानी कि वॉइस कमांड देकर आप टीवी को ऑपरेट कर सकते हैं। साथ में दोस्तों जितनी भी रेगुलर ओटीटी ऐप्स वगैरह होती हैं उनकी कुछ हॉट कीज भी आपको मिल जाती हैं, जिससे कि आप ओटीटी ऐप्स को काफ़ी ईजिली यूज़ कर सकते हैं। सैमसंग की टीवी में दोस्तों जो आपको रिमोट मिलता है वो एक सोलर रिमोट है और वो ऑटोमेटिकली चार्ज भी हो जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वहीं साउंड ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो इन तीनों ही टीवी में आपको ट्वेंटी वॉट आउटपुट स्पीकर्स मिल जाता है। एक टीवी में प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट होता है। LG की टीवी में आपको A five generation A I processor मिलेगा, सैमसंग की टीवी में आपको क्रिस्टल प्रोसेसर फोर के मिलेगा, जबकि आपको सोनी की टीवी में फोर के प्रोसेसर एक्स वन मिलेगा। ये तीनों ही प्रोसेसर दोस्तों इनके खुद के अपने ब्रांड के हैं, यानी कि आपको उनकी खुद की बनी हुई चिप यहाँ पर मिलती है प्रोसेसर की, जिसकी वजह से टीवी का परफॉर्मेंस आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। वहीं बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो दोस्तों एक टीवी में ऑपरेटिंग सिस्टम का भी रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। सैमसंग में और LG में आपको इनके खुद के ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है, जैसे कि सैमसंग में आपको टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा, जबकि LG में वेब ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा। लेकिन कमी इनके ऑपरेटिंग सिस्टम की ये होती है कि कंपेयर टू अदर जो ऑपरेटिंग सिस्टम आता है जैसे कि गूगल टीवी, उसके मुकाबले आपको एप्लीकेशन जो होती है वो केवल लिमिटेड ही वहाँ पर मिलती हैं और उन्हें ही केवल आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। जबकि सोनी की टीवी में आपको गूगल टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा, जो कि दोस्तों कंपेयर टू इन दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम के मुकाबले आपको ज़्यादा एप्लीकेशन को यूज़ करने का एक्सेस प्रोवाइड करेगा। एक टीवी में कनेक्टिविटी पोर्ट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इन तीनों ही टीवी में आपको तीन HDMI और एक यूएसबी पोर्ट मिलता है, साथ ही ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट यहाँ पर मिल जाता है। दोस्तों एक छोटी सी कमी कनेक्टिविटी पोर्ट में यह है कि आपको यहाँ पर यूएसबी पोर्ट इन तीनों ही टीवी में केवल एक ही मिल रहा है। एक की जगह अगर दो होते तो और बेहतर डील होती, लेकिन स्टिल दोस्तों आपको सारे बेसिक कनेक्टिविटी पोर्ट इन टीवीज में मिल जाता है। वहीं रैम और रोम की बात करें तो सैमसंग की टीवी में आपको दो जीबी रैम और आठ जीबी इंटरनल स्टोरेज मिलती है, जबकि LG की टीवी में one point five G B RAM और एट जीबी यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज मिलती है। जबकि सोनी की टीवी में रैम के बारे में तो दोस्तों उनके ब्रांड की ओर से कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन सोलह जीबी की आपको यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। वैसे दोस्तों अगर मैं रैम की बात करूं तो इन तीनों ही टीवी में रैम का इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, क्योंकि इनका जो प्रोसेसर है वो आपको इतना अच्छा आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है जिससे कि टीवी बिना हैंग हुए आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करती है। एक टीवी में रिफ्रेश रेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब भी आप किसी भी टीवी में कोई भी वीडियो देखते हैं तो एक्चुअल में वो वीडियो नहीं होता, जबकि काफ़ी सारी ऐसी इमेजेस होती हैं जो कि रिफ्रेश रेट के कारण आपके सामने ऐसे आती हैं जैसे कि आपको लगता है कि कोई वीडियो चल रहा है, और वो डिपेंड करता है रिफ्रेश रेट्स के ऊपर।
सैमसंग की टीवी में आपको 50 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा, जबकि LG और सोनी की टीवी में आपको 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, जो कि सैमसंग के मुकाबले एक बेहतर डील है। टीवी हम खरीदते हैं एक बेहतरीन वीडियो क्वालिटी के लिए, और वीडियो क्वालिटी दोस्तों इन तीनों ही टीवी में आपको काफ़ी बढ़िया ही मिलती है। इन तीनों ही टीवी में आपको फोर के एलईडी पैनल मिल जाता है, जो कि H D R ten content को भी सपोर्ट करता है, यानी कि आप हाई डायनामिक रेंज के कंटेंट भी इन टीवीज़ में इंजॉय कर सकता है। साथ ही अगर मैं गेमिंग की बात करूं तो गेमिंग के पर्पज़ के हिसाब से भी ये तीनों ही टीवी आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस प्रोवाइड करती है। लेकिन कंपेरिजन अगर हम करें तो कंपैरिजन में दोस्तों सोनी की टीवी की जो वीडियो क्वालिटी है वो कंपेयर टू LG और सैमसंग के मुकाबले आपको बेहतरीन देखने को मिलती है, क्योंकि इस टीवी में जो आपको फोर के एच डी आर पैनल मिलता है वो लाइव कलर को सपोर्ट करता है, जिससे कि आपको एक रियल टाइम वीडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस होता है। जो ब्लैक होता है वो आपको ओरिजिनल ब्लैक ही दिखता है और जो वाइट होता है वो भी आपको ओरिजिनल वाइट ही देखने को मिलता है। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि LG और सैमसंग की टीवी खराब है या बेकार है, लेकिन कंपेरिजन के हिसाब से सोनी की टीवी आपको थोड़ी सी बेहतर डील प्रोवाइड करती है। वहीं वारंटी की बात करें तो आपको सैमसंग की टीवी में एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी और एक साल की एडिशनल आपको पैनल पर वारंटी और मिल जाती है, जबकि आपको सोनी और LG की टीवी में ओवरऑल प्रोडक्ट पर केवल एक साल की ही वारंटी मिलती है। वहीं प्राइस की अगर मैं बात करूं तो आपको सैमसंग की टीवी फिलहाल मिल जाएगी पैंतीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये में। वहीं आप LG की टीवी को फिलहाल खरीद सकते हैं चौंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में और सोनी की टीवी को फिलहाल आप खरीद पाएंगे चालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में। यानी कि सोनी की टीवी आपको प्राइस में थोड़ी सी महंगी मिलेगी कंपेयर टू LG और सैमसंग की टीवी के मुकाबले। इन तीनों ही टीवी के एक एक फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज को आपस में कंपेयर करने के बाद जो मेजर डिफरेंसेस है वो इन तीनों ही टीवी के बीच में ऑपरेटिंग सिस्टम, रैम और रोम, रिफ्रेश रेट, प्राइस और वारंटी के बीच में ही है। तो दोस्तों इन डिफरेंसेस को देखने के बाद आपको काफ़ी हद तक आइडिया लग जाएगा कि इन तीनों ही टीवी में से आपको अपने लिए किसे खरीदना चाहिए। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और अगर आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।